नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त Corona के दो वेरिएंट्स की वजह से हम सब परेशान हो रहे हैं, डेल्टा और ओमिक्रॉन। दो अलग अलग वेरिएंट्स हैं, दोनों के अलग अलग लक्षण हैं। तो जाहिर सी बात है कि ट्रीटमेंट में भी कुछ अलग चीज़ें हम बेशक देख ही रहे हैं। इसके बारे में भी हम आप तक जानकारी पहुंचाते रहे हैं कि किस तरीके से दोनों का इलाज अलग है, लेकिन आज इस वीडियो में हम आपको खास तौर से ये बताने वाले हैं कि अगर कोई ओमिक्रॉन के मरीज होम आइसोलेशन में है तो उन्हें अपना ध्यान किस तरीके से रखना है, कितने दिनों तक आइसोलेशन सजेस्ट की जाती है, और ये सारी चीज़ें समझाने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr Sanjeev Kumar Chhaparia, जो कि बिहार के सबसे जाने माने डॉक्टर्स में से एक हैं। मेदांता अस्पताल में ये इंटरनल मेडिसिन के चीफ भी हैं। सबसे पहले सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you thank you.
Sir, हम देख रहे हैं कि ओमिक्रॉन के सिम्टम्स भी अलग है, ट्रीटमेंट का तरीका भी अलग है, और अब ये भी बताया जा रहा है कि होम आइसोलेशन जो है उसके जो दिन थे, नंबर ऑफ डेज जो थे आइसोलेशन के, वो भी कम है। तो ये क्या कुछ है, आप हमारे दर्शकों को समझाएं कि होम आइसोलेशन में ओमिक्रॉन के मरीज कब तक रहें, अपना ध्यान कैसे रखें।
अगर आप माइल्ड टू मॉडरेट इलनेस से सफ़र कर रहे हैं या बिल्कुल एसिम्टोमेटिक भी हैं और आपके डॉक्टर आपको सलाह देते हैं कि आपको हॉस्पिटल में दाखिले की ज़रूरत नहीं है, आप घर पर रहें, सिंपल कुछ दवाइयाँ जो बताएंगे वो दवाइयाँ लें और कुछ खास चीज़ों का ध्यान रखें। वो खास चीज़ें ये हैं, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आप अपने ऑक्सीजन सैचुरेशन को ध्यान दें, जो कि एक सिंपल पल्स ऑक्सीमीटर से नापी जा सकती है। अगर यह चौरानवे से नीचे जा रही है तो थोड़ी कंसर्न की चीज़ें हैं, अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। अपने कमरे में, जिस कमरे में आप आइसोलेटेड हैं उसी कमरे में अगर आप सिक्स मिनट वॉक टेस्ट करते हैं, मतलब कि छः मिनट अपने एक नॉर्मल स्पीड से चलते हैं और उस छः मिनट के दरमियान या छः मिनट होने के बाद अगर आपकी ऑक्सीजन सैचुरेशन 94 से नीचे जाती है या जो आपकी बेसलाइन वैल्यू थी उससे तीन से अधिक गिरती है, कि पहले 98 थी और अब घट करके 94 हो गई, तो ये कंसर्न की चीज है, ये आपको अपने डॉक्टर को जरूर बतानी है। कुछ और चीजें जो साथ में बतानी होती हैं, देखनी होती है कि आपका पल्स कितना चल रहा है। अगर आपका पल्स रेट कंसिस्टेंटली 100 से अधिक है लगातार कुछ दिनों तक और तबीयत ठीक नहीं लग रही है, अगेन यह चिंताजनक चीज है। आपका बुखार अगर काफी तेज है और पैरासीटामोल लेने से नहीं उतर रहा है, तीन चार दिनों से अधिक बुखार रह रहा है, तो यह भी आपको अपने डॉक्टरों के नॉलेज में अवश्य देना है। कुछ रेड फ्लैग साइंस होते हैं जिन पर आपको हमेशा ध्यान देना है अगर आप घर में हैं। अगर आपको सांस लेने में दिक्कत होने लग गई, छाती में दर्द या दबाव होने लग गया, ऑक्सीजन सैचुरेशन डिप कर रहा है, या आप अधिक सो रहे हैं, नींद जल्दी नहीं खुल रही है, या किसी के उठाने पर भी बड़ी मुश्किल से आंख खुलती है, कुछ कंफ्यूज्ड स्टेट हैं, डिसओरिएंटेड हैं, पता नहीं चल रहा है आपको कि हम कहाँ हैं नहीं हैं, तो ये चीजें इग्नोर करने की नहीं है। ऑल्दो आप होम आइसोलेशन में आपको एडवाइस किया गया था, बट जिस डॉक्टर के कहने पर आप होम आइसोलेशन में थे और अगर उनका टेलीफोन नंबर है तो ये चीजें आप अपने डॉक्टरों को जरूर बताएं। दूसरी चीज कि अगर यह तबीयत बिगड़ रही है तो डॉक्टर आपको दो तीन टेस्ट के लिए बोलेंगे। तीन टेस्ट जो सबसे अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक सीआरपी, एक डी डाइमर और एक सीबीसी में न्यूट्रोफिल लिम्फोसाइट रेशियो बोलते हैं। अगर neutrophil lymphocyte ratio more than 3.2 है या CRP more than 5 times normal है या आपकी डी डाइमर की वैल्यू मोर देन 2 टाइम्स आ रही है, तो these are red flag signs, ये खतरनाक साइंस हैं और आपको शायद डॉक्टर बोलेंगे होम आइसोलेशन छोड़कर आपको अस्पताल में एडमिट होने के लिए। तो जब आप होम आइसोलेशन में हैं तो इन चीज़ों का आपको खास ध्यान रखना है।
जी सर, एक बार फिर बस यही जानना चाहूँगी कि होम आइसोलेशन का पीरियड अगर ओमिक्रॉन के मरीज के लिए है तो डेल्टा के केस में हमने चौदह दिन देखा था, ओमिक्रॉन के केस में कितने दिनों होगा?
हाँ, सॉरी, हाँ, वो मैं बोलना भूल गया। या Centre for disease control Atlanta ने इस बार होम आइसोलेशन की पीरियड को घटा करके पाँच दिन कर दिया है कि जिसमें आप पाँच दिन बिल्कुल स्ट्रिक्टली आइसोलेटेड रहेंगे और अगले पाँच दिन के लिए कहा है कि अगर आप रूम से बाहर निकल रहे हैं और आपके अगल बगल में कोई भी इंसान है तो अच्छे से मास्क का प्रयोग करिए, बिना मास्क लगाए हुए उनके सामने में मत जाइए। तो ये पाँच दिन आइसोलेशन और पाँच दिन ढंग से मास्क लगा करके किसी दूसरे के सामने इंटरेक्ट करने की रिकमेंडेशन इस बार आई है।
जी। उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर साहब ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। बहुत जल्द मुलाकात होगी डॉक्टर साहब के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं कि डॉक्टर साहब से आपके क्या सवाल है। धन्यवाद।